तो अगर आप ऐसे करके लिखते हो तो आपको एक इंटरेस्ट भी जागता है, you know colour attract करते हैं, तो इसलिए मैंने ऐसे करके पढ़ा है इसको। कैपेबिलिटी बस, हाँ लोगों ने माइंडसेट चेंज कर दिया है कि तुम लड़की हो तुम ये नहीं कर सकती हो। वो आप पे डिपेंड करता है कि आपका इंटरेस्ट क्या है, आप किस सेक्टर में जाना चाहते हो। अगर आपको डॉक्टर बनना है तो ये प्रोफेशन बेस्ट है लड़कियों के लिए, क्योंकि मतलब सेफ़ भी है और इसमें आप जाते हो तो you know आप सोशल सर्विस देते हो, को छोड़ देते हो ना तो फिर आपके माइंड से पूरा वो गायब हो जाता है। तो आपको मेमोराइज़ हमेशा करना होता है। तो मैं तो अभी ऑनलाइन ही कर रही हूँ क्योंकि थोड़ा सा मेरे को आने जाने में लगता है you know कि टाइम का वेस्टेज होना, तो ताकि मैं को कभी रिवीजन भी करनी हो तो मेरे को बस हाईलाइटेड चीज़ ही देखनी होती है।
हैं या ऑनलाइन? ही बदल दिया है।
नहीं नहीं, ये कलर नहीं बदला है, इसको ऐसे हाईलाइट किया जाता है ताकि आपको मतलब जब आप रिवीजन करने आओ तो आपको पता चले कि हाँ मुझे यही पढ़ना है।
नमस्ते दोस्तों, मैं हूं Shivam Divakar और आपके लिए मुखर्जी नगर के सबसे ज़्यादा वीडियो बनाए हैं। अक्सर हमने यूपीएससी एस्पिरेंट की लाइफ आपको दिखाई है कि किस तरीके की होती है सिलेक्शन से पहले, और जब वो सिलेक्ट हो जाते हैं उसके बाद भी हमने बहुत सारे इंटरव्यू किए हैं। बहुत सारे स्टूडेंट ये कहते हैं आप यूपीएससी और एसएससी सीजीएल वालों को ही हमेशा दिखाते रहते हैं दिखाते रहते हैं, लेकिन नीट वालों को क्यों नहीं दिखाते हैं? आखिर हम लोग भी तो संघर्ष करते हैं, सिलेक्शन से पहले तैयारी करते हैं, हम लोगों को भी दिखाइए। तो आज हमें फिर से नीट की एस्पिरेंट मिल चुकी हैं, इनका नाम है सना और ये बिहार से हैं। इनसे ही जानने वाले हैं कि अभी इनकी तैयारी कैसे चल रही है, क्योंकि आप लोग ये चाहते हो कि भैया जो लोग तैयारी कर रहे हैं आप उनसे थोड़ा सा बात कीजिए, हमें भी मोटिवेशन मिलता है। सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगा सना कि आप बिहार में कहाँ से हैं?
मैं बिहार में सीतामढ़ी से सीतामढ़ी से हूँ।
दिल्ली आप कब आए थे, लगभग कितने दिन पहले आप आए थे?
मैं दिल्ली आई थी, मतलब पिछले ईयर मई में ही आई थी मैं।
बहुत सारे स्टूडेंट दिल्ली कोचिंग ज्वाइन करने के पर्पज़ से आते हैं, तो क्या आपने भी नीट के लिए यहाँ पे किसी कोचिंग की हेल्प ली है?
हाँ मैंने ली है, मैं आकाश इंस्टीट्यूट में इनरोल हूँ।
तो आकाश की आपने कितनी फ़ीस वगैरह पे की है? अगर आप अभी बता देंगे तो थोड़ा नए स्टूडेंट को हेल्प मिल जाएगी, क्योंकि वो लोग रिव्यू वगैरह देखते रहते हैं।
तो आकाश में जैसे इनरोल होने के लिए उसके स्कॉलरशिप टेस्ट भी होते हैं, अगर आपको ऐसे भी कराना है तो आप ऐसे भी करा सकते हो। उसके मतलब एंथे टेस्ट वगैरह होते हैं जिसमें आपको स्कॉलरशिप मिलती है। तो मैंने भी स्कॉलरशिप टेस्ट दी थी जिसमें मेरे को एट्टी फाइव परसेंट स्कॉलरशिप आया था, तो मेरे approx two lakh thirty thousand लग रहे हैं।
यहाँ पे जो आपकी क्लास चलती है, ऐसा तो नहीं है जैसे आपने स्कॉलरशिप टेस्ट के थ्रू दिया था और जो लोग एडमिशन लेते हैं फ़ीस पे करके उनको और आपको अलग अलग बिठाया जाता हो, एक साथ पढ़ते हैं या कुछ भेदभाव तो नहीं होता?
नहीं नहीं, इसमें कुछ भेदभाव नहीं है। आपको जैसे जैसे एडमिशन होता है ना आपका, तो वो डिसाइडेड होता है कि किस बैच में जाना है, क्योंकि अलग अलग बैच अलग अलग, जैसे हमारे में phase one, phase two, phase three ऐसे चलते हैं। तो जिस मंथ में आप लेते हो, अगर अर्ली फेज़ में लेना है तो फेज़ वन में आपका एडमिशन होगा, तो उसमें अलग टीचर्स पढ़ाएंगे। Phase by phase teachers divide होते हैं, कोई भेदभाव नहीं है।
अच्छा, आकाश वाले क्या आपको तीनों सब्जेक्ट के लिए पढ़ाते थे?
नहीं नहीं, हमें तीनों सब्जेक्ट पढ़ाते हैं और अगर आप प्राइमस बैच लेते हो तो आपको साथ में एनसीईआरटी भी कवर अप कराएंगे और इंग्लिश भी पढ़ाएंगे बोर्ड्स के लिए।
क्या आपको क्या आपको उन्होंने ये भी बताया कि बेटा हम आपका इतने समय में कोर्स कंप्लीट करा देंगे, कोई टाइम की ड्यूरेशन बताइए?
हाँ, हमारा इस मतलब सेप्टेम्बर तक हमारा कोर्स कंप्लीट हो जाएगा, then फिर रिवीजन।
अब तक कितना हो चुका है, लगभग आधा या ज़्यादा?
आधा से ज़्यादा।
ये बताइए, घर वालों की कभी याद आती है या नहीं यहाँ से, क्योंकि आप घर से काफ़ी दूर हैं?
हाँ, वो तो आती है, वो तो फैक्ट है कि पेरेंट्स से ज़्यादा दूर आप रहोगे तो वो तो आपको थोड़ा सा करेगा ही, बट you know कि मतलब जब आप अगर घुस गए हो सक्सेस लेने के लिए तो आप उसको सेक्रीफाइस करना पड़ेगा पेरेंट्स को फिर।
आपकी हॉबी क्या है, क्या आपको पसंद है?
मेरी मेरी हॉबी है कि मेरे को मतलब फ़र्स्ट प्रायोरिटी तो मैं पढ़ाई को देती हूँ, फिर उसके बाद मैं सिंगिंग करती हूँ, देन डांसिंग वगैरह ऐसे।
ये बताइए, आप फैमिली में सबसे बड़ी हैं, छोटी हैं?
मैं अपने भाई बहन में सबसे बड़ी हूँ।
ये बताइए, ये नीट की तैयारी करने का ख्याल आपके मन में कैसे आया? फैमिली के किसी मेंबर ने बोला या फिर मूवी वगैरह में जैसे कई बार देखते हैं कि डॉक्टर इस तरीके से हेल्प करते हैं, मुझे भी बनना चाहिए, ऐसा कुछ ख्याल आया था या फिर मतलब बुक्स वगैरह में पढ़ा था डॉक्टर बनो तो मतलब काफ़ी मज़ा आएगा?
नहीं, मैंने ना एक्चुअली मतलब जैसे होता है ना कि जैसे इंडिया हमारा, तो यहाँ पे जैसे देखा जाए कि मतलब हेल्थ को लेके बहुत इश्यूज़ हैं और मतलब जो लोकल एरिया है वहाँ पे मतलब जल्दी डॉक्टर्स अवेलेबल नहीं होते। तो ऐसे ही इंसिडेंस हुआ था मेरे इधर, तो उनको चाहिए था कि मतलब उनकी एक्सीडेंट हुई थी और उनको डॉक्टर चाहिए था, बट वो मतलब एक्सेसिव ब्लड लॉस के कारण उनको मतलब ले जाना बहुत मुश्किल हो गया। तो डैट मीन्स मेरे को लगा कि नहीं नहीं कि अपने भी एरिया में एक अच्छी डॉक्टर होगी तो फिर मतलब उनको ज़्यादा दूर नहीं जाना पड़ेगा, दैट मीन्स आप जल्दी लाइफ सेव कर पाओगे। तो मुझे वहाँ से एक इंस्पिरेशन जगी और फिर मेरे को लगता है कि you know कि जैसे बहुत सारे बच्चे होते हैं जो ट्रांसजेंडर होते हैं, तो उनको लेके भी मेरे को कुछ काम करना है, तो इसलिए मेरे को अंदर से इंस्पिरेशन जगी कि नहीं मेरे को डॉक्टर ही बनना है इन फ्यूचर।
अच्छा, ये बताइए, जैसे आपने आकाश कोचिंग को ज्वाइन किया तो मुझे लगता है कि हर कोचिंग लगभग अपना स्टडी मटेरियल देता है, तो क्या वहाँ से आपको कुछ स्टडी मटेरियल भी मिलता है?
हम्म। आकाश इंस्टीट्यूट हमारे जो है वो स्टडी मटेरियल प्रोवाइड कराते हैं हमको। तो जैसे जैसे हमारा कंपटीशन नज़दीक आता है ना, तो फिर वो हमें अलग अलग बुक देते हैं, कैटलिस्ट देते हैं, एम कैप देते हैं, जिसमें आपको क्वेश्चन बहुत अच्छे लेवल के मिलेंगे और उसको सॉल्व करने पे आपको पता चल जाएगा कि कहाँ पे आप एग्जिस्ट करते हो और कितनी मेहनत करनी है आपको। तो बिल्कुल नीट के पैटर्न पे देते हैं। तो आकाश का मॉड्यूल बहुत सफिशिएंट है और आपको किसी अदर रिसोर्स पे जाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप एक कोचिंग में इनरोल हो तो आप उसी को फॉलो करो, चाहे वो कोई भी हो।
और टीचिंग फैकल्टी की बात करें आकाश की तो वो कैसी है, क्योंकि आप वहाँ पे खुद क्लास लेते हैं तो मुझे लगता है आप सही से बता पाएंगे, नए कई लाख स्टूडेंट आपको देखेंगे।
हाँ, तो मैं ये बोलना चाहूँगी कि टीचिंग फैकल्टी देखो आप अब इतनी वेरिएशन हो गई है तो बहुत सारे इंस्टीट्यूट है और एक जगह आपको सारे टीचर्स अच्छे नहीं मिलेंगे, तो आपको कॉम्प्रोमाइज़ तो करना पड़ेगा। तो मेरे को जैसा लगता है कि मतलब आकाश में पढ़ती हूँ तो मेरे को भी सारे टीचर्स उतने अच्छे नहीं मिले, बट कुछ कुछ हैं जो मेरे को बहुत ही ज़्यादा क्लियरिटी मिलती है। तो ये मैंने खुद से अपने आप को ये कर लिया, कंफर्ट कर लिया कि हर जगह सब कुछ नहीं होता है, तो फिर हर जगह सारे टीचर्स अच्छे नहीं होते, क्योंकि अब बहुत सारे इंस्टीट्यूट है, हमारे पास ऑप्शन बहुत है, आप कहीं भी ले सकते हो।
आपने अभी कोई अटैम्प्ट तो दिया नहीं होगा, आप देने वाले हैं, कब देने वाले हैं?
नहीं नहीं, मैंने कोई अटेम्प्ट नहीं दिया, टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव में दूंगी, मैं अभी प्रिपरेशन कर रही हूँ।
पिताजी क्या करते हैं आपके?
मेरे फादर बिजनेसमैन हैं।
ये बताइए, यहाँ पे जैसे आप रहते हैं दिल्ली में, तो पिताजी ने ही बोला था कि दिल्ली जा कर के आप तैयारी करो या फिर पटना वगैरह में करो, या फिर आपका डिसीजन था ये?
हाँ, ये सजेशन ये सजेशन मेरे पापा का था, क्योंकि मेरे को बनना है डॉक्टर, मेरे को करनी है नीट। मैंने पापा को बोला कि पापा मेरे को नीट करनी है, मेरे को कोई प्रेशराइज़ नहीं करा, क्योंकि इस सेक्टर में आने के बाद you know आप प्रेशराइज़ होते हो। नहीं, ये मे, मेरे को बस रिसोर्स चाहिए थी और मेरे को बनना था डॉक्टर ही और मेरे को नीट ही करनी थी। तो मैंने पापा से बस ये क्वेश्चन राइज़ करा कि पापा मेरे को ना नीट ही करना है और मेरे को कहीं अच्छी जगह एडमिशन लेना है। तो मैंने पापा को बोला कि पापा मैं कोटा जा सकती हूँ अपनी प्रिपरेशन को लेके? तो पापा बोले कि देखो वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा सुसाइड का केस वगैरह आता है और बच्चे बहुत ही ज़्यादा मतलब डाइवर्ट हो जाते हैं अपने पाथ से। तो पापा ने बोला कि बेटा दिल्ली में भी अच्छी प्रिपरेशन होती है, आप वहाँ से जाके कंटिन्यू करो। तो मैंने बोला कि हाँ मेरे को कोई दिक्कत नहीं है, मुझे रिसोर्स से मतलब है, चाहे वो मेरे को दिल्ली में मिले चाहे मेरे को कोटा में मिले, मुझे तो पढ़ना ही है। तो दैट मीन्स मेरे पापा का डिसीज़न था, इसलिए मैं दिल्ली आई।
अच्छा, एक सवाल मेरा आपसे और है, यहाँ पे जैसे आपने बताया कि वहाँ पे सुसाइड का होता है, न्यूज़ में कई बार आता रहता है, यहाँ पे जैसे आपके साथ एक और दोस्त रहती हैं शेयरिंग रूम में, इसका रेंट वगैरह आप कितना पे करते हैं पीजी का?
मैं ये शेयरिंग है ना, टू शेयरिंग, तो मैं पे करती हूँ सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड।
यहाँ पे कोई प्रॉब्लम तो नहीं होती फूड को लेकर के, वाईफाई को लेकर के, जैसे आपको ऑनलाइन क्लास वगैरह लेनी होती होगी, या फिर आपस में लड़ाई झगड़ा तो नहीं होता दोनों लोगों में?
नहीं नहीं भैया, यहाँ का माहौल बहुत अच्छा है। अगर आपको नीट की प्रिपरेशन करनी है या फिर यूपीएससी की करनी है तो ये एरिया बहुत ही शांत है और ये पीजी बहुत शांत है, तो आप यहाँ पे अच्छे से कर सकते हो। और मतलब जो माहौल है ना एक फैमिली की तरह है और यहाँ पे कुछ भी मतलब ये नहीं है, आपको वाईफाई भी प्रॉपर मिलती है, सारी मतलब वाटर की फैसिलिटीज़, एक्वा सब कुछ सही मिलता है। तो फिर आप मतलब अच्छे से कर सकते हो। और फूड भी यहाँ का प्रॉपर है, मतलब फुल हाइजीन, आपको हाइजीन का प्रॉपर मेंटेनेंस रख के, और मतलब बहुत अच्छा है ये पीजी, बहुत अच्छा है।
इलेक्ट्रिसिटी बिल वगैरह इसी में इंक्लूड होता है, अलग से पे करना?
नहीं नहीं, इलेक्ट्रिसिटी अलग से पेड पेड करनी होती है।
ओके, ये नोट्स वगैरह कुछ आपने अपने बनाए हैं, थोड़ा सा दिखाइए कि नीट वाले स्टूडेंट किस तरीके से अपने नोट्स वगैरह बनाते हैं।
ये तो ये तो ये मैंने एलेवेंथ की बायोलॉजी पढ़ी थी, जो मैं अभी भी रिवीजन करती आ रही हूँ इसका।
ये क्या है बताइए? हम्म। तो इसमें आप लोगों ने ये काफ़ी मेहनत की हुई है, हाईलाइट वगैरह किया हुआ है, ये क्यों करते हो आप लोग डिजाइन वगैरह इतना पूरा कलर ही बदल दिया है?
हाँ, ये मैं इसलिए कर नहीं नहीं, ये कलर नहीं बदला है, इसको ऐसे हाईलाइट किया जाता है ताकि आपको मतलब जब आप रिवीजन करने आओ तो आपको पता चले कि हाँ मुझे यही पढ़ना है। तो अगर आप ऐसे करके लिखते हो तो आपको एक इंटरेस्ट भी जागता है, you know colour attract करते हैं। तो इसलिए मैंने ऐसे करके पढ़ा है इसको, ताकि मैं को कभी रिवीजन भी करनी हो तो मेरे को बस हाईलाइटेड चीज़ ही देखनी होती है, तो इसलिए मैंने ऐसे।
वाह, यहाँ पे भी आपने लगभग पूरी बुक पढ़ दी है आपने ये वाली।
हाँ, मैंने एलेवेंथ की बायो कम से कम दो तीन बार पढ़ दी है।
वाह। इसके बाद इसके नीचे भी कुछ नोट्स वगैरह हैं, ये भी बताइए क्या है क्या नहीं है।
ये तो फिज़िक्स का हमारा मॉड्यूल है, ये नोट्स बनाई थी हमने।
हम्म। अच्छा, ये आपने खुद सेल्फ स्टडी से बनाया?
नहीं नहीं, ये आकाश के आकाश के फैकल्टीज़ हमें बनवाते हैं नोट्स।
तो यहाँ पे अच्छा, आपका मीडियम इंग्लिश है?
हमारा मीडियम इंग्लिश है।
शुरुआत से ही?
हाँ, शुरुआत से।
ओके, तो लाइव क्लास वगैरह भी आपको, जैसे आप बता रहे हैं कि आपने ऑनलाइन कन्वर्ट कराया था, ऑफलाइन अभी आप जाते हैं ऑनलाइन?
मैं तो अभी ऑनलाइन ही कर रही हूँ क्योंकि थोड़ा सा मेरे को आने जाने में लगता है ना कि टाइम का वेस्टेज होना, तो मैं ऑफलाइन ही ऑनलाइन कर रही हूँ ताकि मतलब टाइम सेव होता है।
हम्म।
और अभी तो ऐसा है नहीं कि मैं ट्वेल्थ में पढ़ भी रही हूँ और एलेवेंथ का साथ साथ रिवीजन भी करना होता है, क्योंकि आप किसी चीज़ को छोड़ देते हो ना तो फिर आपके माइंड से पूरा वो गायब हो जाता है, तो आपको मेमोराइज़ हमेशा करना होता है। तो मेरे को हमेशा तीन चार घंटे एलेवेंथ के लिए देना ही होता है, तो इसलिए मैं।
आप, आपको आज कई हज़ार स्टूडेंट पूरे देश भर के देख रहे होंगे, खास करके आप बिहार की जो लड़कियां हैं अब तैयारी करना चाहती हैं नीट की या यूपीएससी की या किसी भी फील्ड में जाना चाहती हैं, लड़कियों के लिए स्पेशल क्या आपका मैसेज रहेगा?
देखो, लड़कियों के लिए जो मतलब अगर लड़कियां चाहे तो वो कुछ भी कर सकती है, you know सबके अंदर कैपेबिलिटी है। और ये नहीं कर सकते हैं कि मतलब जो लड़के लड़की होते हैं अनइक्वल होते हैं, क्योंकि दोनों इक्वल होते हैं। आपके पास सेम कैपेबिलिटी है, बस हाँ लोगों ने माइंडसेट चेंज कर दिया है कि तुम लड़की हो तुम ये नहीं कर सकती हो। वो आप पे डिपेंड करता है कि आपका इंटरेस्ट क्या है, आप किस सेक्टर में जाना चाहते हो। अगर आपको डॉक्टर बनना है तो ये प्रोफेशन बेस्ट है लड़कियों के लिए, क्योंकि मतलब सेफ़ भी है और इसमें आप जाते हो तो you know आप सोशल सर्विस देते हो और मतलब लोगों की हेल्प भी करते हो, एक तरह से चैरिटी भी करते हो, तो ये बेस्ट है मेरे को जहाँ से लगता है।
ओके दोस्तों, आज की वीडियो में हमारे साथ में थी सना और ये बिहार से हैं, नीट की एस्पिरेंट हैं, दिल्ली में रह कर के ये तैयारी करती हैं। अक्सर बहुत सारी स्टूडेंट हमसे शिकायत करते थे कि आप नीट वालों की जो लाइफ है वो क्यों नहीं दिखाते हैं भैया, उनको भी दिखाया करो। तो आज हमने ये वीडियो आपके लिए ही बनाया है। इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर लिख भेजिए। अगर आपको ऐसा लगता है कि हम कोई और सवाल आपके लिए पूछना भूल गए हैं तो नेक्स्ट टाइम ज़रूर पूछेंगे। ये वीडियो देखने के लिए आपका बेहद शुक्रिया।